हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। आज हम कक्षा पाँच के विषय पर्यावरण अध्ययन के अभ्यास प्रश्न पत्र को सॉल्व करेंगे, जिससे आप अपने आने वाले एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। तो शुरू करते हैं। यहाँ पर सभी अपना नाम लिखेंगे, कक्षा तथा अनुभाग। तो यहाँ पर आपको अपनी कक्षा लिखनी है और सेक्शन लिखना है। अनुक्रमांक में आप यहाँ पर अपना रोल नंबर लिखेंगे। आपको अपने एग्ज़ाम के लिए तीन घंटे का समय मिलेगा और जो आपका एग्ज़ाम होगा वो साठ नंबर का होगा। अब यहाँ पर प्रश्न एक है, निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर का चुनाव कीजिए। प्रश्न है, मलेरिया किस मौसम में अधिक होता है? तो यहाँ पर ऑप्शन है ग्रीष्म, सर्दी, वसंत या फिर मानसून। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, मलेरिया ग्रीष्म यानी कि गर्मी के मौसम में बहुत अधिक होता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, जब कहीं वर्षा नहीं होती तो वहाँ की फसलें नष्ट हो सकती हैं, तब वहाँ की स्थिति हो सकती है कैसी? चक्रवात की, अकाल की, बाढ़ या फिर तूफान की। तो जब कहीं वर्षा नहीं होती है तो वहाँ पर अकाल होता है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार चंद्रमा से संबंधित है? तो यहाँ पर ऑप्शन है गुरु पर्व, दशहरा, ईद या फिर क्रिसमस। तो चंद्रमा से संबंधित त्योहार है ईद। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट है, घाना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ऑप्शन में है दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, उत्तराखंड। तो घाना राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में है। नेक्स्ट है, अस्पताल में रोगी को तत्काल ऊर्जा के लिए चढ़ाया जाता है। तो क्या चढ़ाया जाता है? खून, ग्लूकोज, चाय या फिर पानी। तो क्या चढ़ाया जाता है? ग्लूकोज। अब यहाँ पर नेक्स्ट है प्रश्न दो, रिक्त स्थान भरिए। यहाँ पर हेल्प बॉक्स है, प्राकृतिक कीटनाशक, काल्पनिक, आवश्यक, खुले मच्छर। तो यहाँ पर फर्स्ट है, भूकंप आने की स्थिति में हमें क्षेत्र में जाना चाहिए। तो कैसे क्षेत्र में जाना चाहिए? खुले, यानी कि जब कभी भूकंप आता है तो हमें खुली जगह में चला जाना चाहिए। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, ग्लोब पर राज्यों और देशों के बीच जमीन पर रेखाएं दर्शाई जाती हैं। कैसी रेखाएं? काल्पनिक। तो यहाँ लिखेंगे काल्पनिक। नेक्स्ट है, फसलों को कीटों से बचाने के लिए उन पर दवाइयों का छिड़काव किया जाता है। कैसी दवाइयों का? कीटनाशक का। नेक्स्ट है, पानी हमारे जीवन के लिए है। तो क्या है पानी हमारे जीवन के लिए? आवश्यक। इसका उपयोग हमें सोच समझकर करना चाहिए। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, आपके शरीर की गंध से आपको ढूंढ सकते हैं कौन? मच्छर। नेक्स्ट है, भूकंप एक आपदा है। तो कैसी आपदा है? प्राकृतिक। तो यहाँ लिख देंगे प्राकृतिक। अब यहाँ पर प्रश्न तीन है, निम्नलिखित का सही विकल्प से मिलान कीजिए। तो फर्स्ट पिक्चर किसकी है? मिर्ची की। तो मिर्च कैसी होती है? मिर्च का स्वाद होता है तीखा, तो इसके साथ मैच करेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, यहाँ पर ये फोटो किसकी है? महात्मा गांधी की, तो यहाँ पर इसके साथ मैच कर देंगे। नेक्स्ट में है, यहाँ पर कौन है? ये है मच्छर। तो कौन सा मच्छर है? ये है मलेरिया फैलाने वाले, तो इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है, नेक्स्ट में यहाँ पर ये यंत्र कौन सा है, इसे क्या कहते हैं? तो इसे माइक्रोस्कोप कहते हैं, जिससे छोटे-छोटे जीवाणुओं को देखा जाता है। तो यहाँ पर माइक्रोस्कोप इसके नाम के साथ मैच कर देंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, लास्ट जो है ये क्या है? ये है अग्निशामक वाहन, तो इसके साथ मैच करेंगे। अब यहाँ पर प्रश्न चार है, निम्नलिखित पर सही वाक्य के सामने सही तथा गलत वाक्य के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। फर्स्ट है यहाँ पर, मछलियाँ पानी में मौजूद मच्छरों के लार्वा को खा जाती हैं, तो बिल्कुल सही है। गांधी जी के आश्रम में मेहमानों को भी अपने शौचालय साफ करने पड़ते थे, तो ये बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट है, राजस्थान में पानी की कमी की समस्या को दूर करने के लिए लोग पानी को संरक्षित करते हैं, तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, दस्त और उल्टी से पीड़ित व्यक्ति को चाय पिलानी चाहिए, तो ये गलत है। उस व्यक्ति को चाय नहीं पिलानी चाहिए, बल्कि ओ आर एस का घोल देना चाहिए। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, कुछ पक्षियों की आंखें सामने की तरफ होती हैं, तो बिल्कुल सही है। जो आउल होता है, उल्लू पक्षी, उसकी आंखें सामने की तरफ होती हैं। अब यहाँ पर प्रश्न पाँच है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। प्रश्न है, जब हम गेंद को हवा में उछालते हैं तो वह वापस क्यों गिरती है? तो जब हम गेंद को हवा में उछालते हैं तो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वापस गिरती है। नेक्स्ट है, 26 जनवरी 2001 को गुजरात के भुज के लोग क्यों घबराए हुए थे? तो क्यों घबराए हुए थे? क्योंकि भूकंप के कारण, भूकंप के कारण भुज के लोग घबराए हुए थे। 26 जनवरी 2001 को गुजरात में भूकंप आया था। नेक्स्ट है, अल्बिरूनी नामक यात्री किस देश से भारत आया था? तो अल्बिरूनी नामक यात्री उज्बेकिस्तान देश से भारत आया था। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, चींटियाँ हमेशा एक दूसरे के पीछे पंक्ति में क्यों चलती रहती हैं? तो क्यों चलती हैं? चींटियाँ जमीन पर चलते समय कुछ ऐसा तरल पदार्थ छोड़ती हैं जिसे सूंघकर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता मिल जाता है, यानी कि अपनी सूंघने की शक्ति के कारण वे एक दूसरे के पीछे पंक्ति में यानी कि लाइन में चलती रहती हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, हमारे मुंह में जीभ का मुख्य कार्य क्या है? तो हमारे मुंह में जीभ का मुख्य कार्य क्या है? स्वाद चखने का कार्य करती है। अब यहाँ पर प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए। तो प्रश्न है, अक्सर डॉक्टर बीमार लोगों को अंकुरित अनाज खाने की सलाह देते हैं, क्यों? तो क्यों देते हैं? क्योंकि अंकुरित अनाज पौष्टिक व सुपाच्य होता है, इसीलिए डॉक्टर बीमार लोगों को अंकुरित अनाज खाने की सलाह देते हैं। अब यहाँ पर प्रश्न है, पहले के समय में किसान बीजों के पास नीम की पत्तियाँ क्यों रखा करते थे? तो पहले के समय में क्यों रखते थे? बीजों को कीड़ों से बचाने के लिए उनमें नीम की पत्तियाँ रखा करते थे। अब यहाँ पर प्रश्न है, यदि संसार के सभी स्वच्छता कर्मचारी सफाई करने से मना कर दें तो क्या होगा? तो यदि सभी स्वच्छता कर्मचारी सफाई करने से मना कर दें तो सभी जगह बहुत कूड़ा कचरा जमा हो जाएगा, जिससे मच्छर पैदा होंगे और कई प्रकार की बीमारियाँ फैलने लग जाएंगी। अब यहाँ पर प्रश्न है, मोहन ने अपनी खेती के लिए बहुत से केंचुए खरीदे, बताइए कि केंचुए खेती में किस प्रकार सहायक होते हैं? तो केंचुए जमीन में छेद बनाते रहते हैं, जिससे ज़मीन पोली हो जाती है। इन केंचुओं के मल से ज़मीन उपजाऊ बनती है, इसीलिए केंचुए खेती में सहायक होते हैं। अब यहाँ पर प्रश्न सात है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विस्तार से लिखिए। प्रश्न है, यदि आप किसी बीज को अंकुरित करना चाहते हैं तो आप उसे अंकुरित किस प्रकार करेंगे, इसके विभिन्न चरणों को लिखिए। तो बीजों को हम दो प्रकार से अंकुरित करते हैं, उन्हें घर पर भी अंकुरित किया जाता है और ज़मीन में दबाकर भी। तो इसे अंकुरित करने के चरण हैं, बीज को नमी युक्त मिट्टी में दबा दिया जाता है जब हम बीज को मिट्टी में अंकुरित करना चाहते हैं, और जब हमें घर पर करने होते हैं तो इसके लिए हम रुई भिगोकर उसमें बीज को रखते हैं और किसी गीले कपड़े में लपेटकर उन्हें किसी भी स्थान पर टांग देते हैं। तो जो हमारी माताजी होती हैं घरों में, जब उन्हें बीजों को घर में अंकुरित करना होता है तो वे इसी प्रक्रिया को अपनाती हैं। उसके आगे बीज एक छेद से पानी को सोखता है, यह बीज आवरण को नरम कर देता है और यह फूट जाता है। उसके बाद क्या होता है, बीज से प्रांकुर यानी कि भ्रूण निकलता है और वह ऊपर की तरफ बढ़ने लगता है और इसी प्रकार से बीज अंकुरित होता है। अब यहाँ पर प्रश्न है, स्वस्थ तन में ही स्वस्थ मन का वास होता है, यानी कि यदि हमारा शरीर सही है तो हमारा जो मस्तिष्क है वह अच्छे से कार्य करता है। पौष्टिक भोजन की थाली में क्या-क्या होना चाहिए, सूची बनाइए। अब आपको बताना है कि पौष्टिक भोजन में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, यानी कि हमें क्या-क्या भोजन करना चाहिए, हमारी थाली में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, तो आपको उसकी सूची बनानी है।
तो हमारी थाली में रोटी, चावल, दाल, हरी सब्जियाँ, दूध, दही और घी, अंडा, मांस, यानी कि जो लोग शाकाहारी हैं वो हरी सब्जियाँ, कच्ची सब्जियाँ ले सकते हैं और जो मांसाहारी हैं वो अंडा, मांस ये सभी चीज़ें ले सकते हैं। फल, सलाद जैसे कि खीरा, ककड़ी, गाजर आदि इन सब्जियों को लेना चाहिए। तो ये सभी चीज़ें पौष्टिक भोजन की थाली के अंतर्गत आती हैं। अब यहाँ पर प्रश्न है, एक पोस्टर की सहायता से बताइए कि हम पानी की बर्बादी को कैसे रोक सकते हैं। तो आप इस तरीके से पोस्टर की सहायता से यानी कि चित्र बनाकर बता सकते हैं कि हमें किस तरीके से पानी की बर्बादी को होने से रोकना चाहिए। आप यह समझ सकते हैं, यहाँ पर पहले चित्र में देख सकते हैं हम पानी को किस तरीके से बचा सकते हैं, सभी सब्जियों को एक साथ धोकर। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं शॉर्ट शावर लेकर, यानी कि फव्वारे को हम कम चलाकर उसका प्रयोग करके। तीसरा यहाँ पर यदि हमारा जो नल है वो टपकता है यानी कि ख़राब है तो उसे ठीक कराना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं पौधों में यदि पानी डालना है तो उसे हम पाइप का यूज ना करके कैन का प्रयोग करें। उसके बाद यदि हमारे नल का पाइप ख़राब है, टूटा हुआ है और पानी रिसता है तो उसे ठीक कराना चाहिए। जब हम ब्रश करते हैं तो वहाँ पर टैप को चला कर ना छोड़ें, ब्रश करते समय गिलास या मग का प्रयोग करना चाहिए। तो इस तरीके से ऐसे विभिन्न तरीके अपनाकर आप पानी को बर्बाद होने से रोक सकते हैं। अब यहाँ पर प्रश्न आठ है, प्रयोग। आंख बंद करके चखकर निम्न में से किन्हीं दो वस्तुओं के नाम बताइए। तो ये जो प्रयोग करना है आपको अपने क्लासरूम में करना है, आपके टीचर कराएंगे। तो जैसे कि नींबू, गुड़, इमली, सौंफ, नमक, चीनी, आंवला, ब्रेड, टमाटर, हरा धनिया, पुदीना, इन्हें आप चखेंगे, अपनी आंखें बंद करके आप इनका स्वाद अपने अध्यापक को बताएंगे। तो ये था आपका अभ्यास प्रश्न पत्र। आप इसे अच्छे से लर्न करेंगे, इसकी प्रैक्टिस करेंगे और अपने एग्जाम की अच्छे से तैयारी करेंगे। तो मिलते हैं अगले अभ्यास प्रश्न पत्र के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.